एलो दोस्तों मैं हूँ बिशेक और गैजिस्यूस के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज का यह वीडियो होने वाला है बहुत ही एक्साइटिंग क्योंकि यहां पर कुछ इंट्रेस्टिंग फोन की बारे में बताने वाला आपको जो की अक्टूबर 2018 में आएंगे और यह वीडियो फटा फट चलेगा पहला फोन यहां पर है ऑनर की तरफ से इसका नाम है ऑनर 8 काफी एक्साइटिंग फोन है इस फोन के इंदर 6.5 इंच का FHD प्लस वाला डिस्पेल मिलता है नौच वाला डिस्पेल मिलेगा आपको इसमें 710 वाला प्रोसेसर है जो की कॉर्टेक्स A73 के जिसमें चार कोर्स हैं तो परफॉर्मस में भी यहां पर अच्छी परफॉर्मस का रियर कैमरा मिलेगा साथ ही साथ फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है जो की F2.0 अपर्चर के बात है एक और फोन है यहां पर जो की आ सकता है इंडिया में और यह कंपीट करेगा मी मैक्स 3 के साथ और यह भी ऑनर की तरफ से जिसका नाम है ऑनर 8X मैक्स तो 8X मैक्स बिसि अधर के आस्तास ही रहेगा राम की बात करें तो 4GB, 6GB RAM इस फोन में मिल जाएगी आपको 64GB, 128GB तक स्टोरेश मिल जाएगी और यह फोन एक्चली में मी मैक्स 3 से कंपीट कर सकता है और मी मैक्स 3 यहां पर है तीसरा फोन जो की शाओमी की तरफ से अक्टूबर में आने वाल 8X Max और Mi Max 3 दोनों ही कंपीट करेंगे और इन दोनों में से कोई भी फोन अगर आप कंपीडर कर रहे हैं तो उस केस में आप इन टैबलेट को कंपीडर कर सकते हैं अब हम बात करते हैं और फोन की यानि की लिनूवो का एक और फोन जो की अभी अभी जो है आल्मोस कर्टिफ अब इसके बाद जो अगला फोन है वह है नोकिया की तरफ से जिसका डिसाइड हो गया है 11 तारिक को इसका लॉंच है इंडिया में और यह नोकिया 7.1 प्लस है जिसके अंदर आपको कामरा मिल रहा है नॉच वाला डिस्प्ले मिल रहा है 13 प्लस 12 रियर कामरा का इस से और थोड़ा और बढ़ा के नोकिया लॉंच कर दे इसकी बात करते हैं एक और फोन की जो की आने वाला है और यह इन्फिनिक्स की तरफ से जी हां मैं बात कर रहा हूं इन्फिनिक्स 06 की इस पोन के नंदर आपको 18-9 डिस्प्ले मिलेगा नॉच वालर डिस्प्ले मि हो सबता है कि इसमें भी आपको Android 1 वाला OS जो है मिल जाए बैटरी तकरीवन 3500 image की बैटरी मिलेगी जो की आल्मॉस्ट वही है जो की Realme 2 Pro में है कैमरा के बारे में ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं तो इसे में डिवाइस जब आएगा तो और इसके बार बताएंगे लेकि और दो कैमरा फ्रंट में हैं तो कि इस तरह से यहां पर पांच कैमरा इस फोन मिल जाते हैं और अक्टूबर 4 को इसका ग्लोबल लॉंच होगा तो पांच कैमरे वाला यह पहला फोन LG की दरफ से आएगा जिसका नाम है LG V40 ThinQ जो की अगेन एक फ्लैक्षिप फोन है लेकिन एक नए फोन के बारे बात कर लेते हैं Samsung की तरफ से एक और नया फोन आने वाला है Samsung A9 Star Pro इसके अंदर आपको चार कैमरा मिलेंगे रियर में अब मुझे नहीं पता कि यहां पर इतने कैमरा बढ़ा कि यह क्या क्या ही कर लेंगे लेकिन definitely कुछ नई फंक्शनालिटी के साथ यहां पर depth sensor के लावा हो सकता है कि आपको एक और black and white sensor मिल जाए जिससे आप monochrome में अच्छी फोटो ले पाएं ऐसा कुछ हो सकता है A9 Star Pro में यहां पर बात करें अगर फोन के डिस्प्ले की तो 6.2 इंच का FHD plus display मिलेगा और यह Super AMOLED display है तो AMOLED display के साथ होने के साथ इस फोन की प्राइस अराम से आप अभी से मानलो 28,000 रुपे मानके चल लो 28-30,000 के आसपास इस फोन की प्राइस जो हो सकती है जो कि इंडियन मार्कित में रहेगी ऐसे में फोन नहींगा रहेगा लेकिन Samsung के फोन होते ही महेंगे उसमें क्या ही कोई कर सकता है इसके बाद जो अगला सुपर सेल्फी होड मिल जाएगा और हो सकता है कि OLED डिस्प्ले मिले तो ऐसे में OLED डिस्प्ले यहां पर और भी अच्छा रहेगा साथी शाथ 18-9 वाल एक्सपेक रिश्यो तो रहेगा डिजाइन में यहां पर बहुत ज्यादा फरक नहीं है पिछले वाले पिक्सल से जिस सब कुछ इनके बारे में लीक हो चुका है तो बहुत जादा कुछ खास नहीं बचा है ऐसे मुझा लगता है कि Google जब इवेंट करेगा तो सीधा अगर प्राइस भी बोल देंगे तो उतने से भी इवेंट खतम हो जाएगा और लोगो को अल्रडी सब कुछ जो है पता ही है यहां पर बहुत सारी चीज़ीज अगर आपक है वंपलस सिक्सटी है यहां वह डिटेल में जानने चाहे हो तो वीडियो देखिलो जो कि आई बटन में मिल जाएगा या फिर वीडियो की दिस्क्रिशन मिल जाएगा तो यह था हमारा अपकमिंग फोन का वीडियो जो की अक्टूबर 2018 में आने वाले हैं इन में से अगर आपको कोई भी फोन पसंद है और जिसका वेट कर रहे हैं तो वीडियो के नीचे लाइक बटन है उस लाइक बटन को दब बने का tirar रहे हैं और मारे चैनल को सब्सक्राइब करके उनकेले भी कुछ ना प्तुष स्वीडियो में है तो कमेंट करना न भूले और वीडियो को लाइक करना न भूले बहुत बहुत शुक्रिया चैनल मधे मतरा सेक्षर एक वहन है